नमस्कार दर्शकों हिंदू धर्म में यम दुतिया जो की कार्तिक माह की शुकल पक्ष की दुतिया तिति को बहत महतपून मानी गई है इस दिन भगवान चित्रगुप्त की पूजा और उनकी आराधना की जाती है चित्रगुप्त देताओं के लेखा पाल होने के नाते सभी मनुश्यों के पाप और पुन्य का लेखा जोखा रखते हैं कार्तिक अमावस्या के दिन दीपावली पूजन के दूसरे दिन भगवान चित्रगुप्त की पूजा की जाती है ऐसी मानेता है कि चित्रकुप्त की पूजा से मनुश्य को सारे पापों से मुक्ति मिल जाती है और वे स्वर्ग के भोगी होते हैं आज हम बता दें सुर्देव की पत्नी संध्या ने जो दुड़वा संतान को जर्म दिया था पुत्र का नाम यमराज और पुत्री का नाम यमना रखा गया था जब यमना बड़ी हुई तो माता संध्या को उनके विवाह की चिंता होने लगी बाद में यमराज के सहायक के तोर पर काम कर रहे भगवान चित्रगुप्त से यमना का विवाह संपन कर दिया गया इस तरह से चित्रगुप्त यमराज की बहनोईक बन गए ऐसी मानेता है कि इसी रिष्टे की वजह से चित्रगुप्त की पूजा करने वाले भक्तों को यमराज को कोप से नहीं भागना पड़ता उनको यमराज का भय नहीं होता चितरगुप्त को देवताओं का लेखापाल भी माना जाता है यम दुत्या के दिन चितरगुप्त पूजा के साथ ही कार्तिक मास के सुकलपक्ष की दुत्या तिथी को भाई दूज परवी भी मनाया जाता है इस प्रव की कथा के अनुसार जुड़वा भाई बहन यमराज और यमना में बड़ा इसने था विवहा के पश्यात यमना चित्रगुप्त के महल में रहने लगी थी बीच बीच में वह अपने भाई यमराज को कुशल शेम पूछने के लिए घर चली जाती थी लेकिन यमराज कभी उनके घर नहीं आते थे इससे यमना काफी दुखी रहती थी एक बार अचानक यमराज कार्थिक महस के सुकल पक्ष की दुटिया तिति को बहन यमना के घर पहुँच गए यमना को अपने घर में देख यमना के खुशी ठिकाने नहीं रही यमना ने पकवान और मिठाईया भाई को खिलाने के लिए कुशल छेम पूछा यमराज ने अपने आने प्रयोजन बताया और कहा कि मैं तुमारे घर नहीं आता तो तुम दुखी रहती मैं तुमें दुख नहीं पोचा सकता था इसलिए मैं आचानक तुमसे मिलने आ गया लोटते समय यमराज ने अपनी बहन से वर्दान मांगने को कहा यमना ने कहा कि आप प्रतिवास इसी दिन मेरे घर पदाने का वर्दान दीजिए बहन का भोलापन देख यमराज भावुक हो गए और उन्हें अश्रिवार्द दिया यमराज ने कहा इस दिन जो भाई अपनी बहन के घर जाएगा उसका आतित्ति स्वागत और स्विकार कर उसे उपहार देगा उसे उसे काल योनी में कभी भैवित नहीं होना पड़ेगा मैं उसे अकाल मृत्यू कभी नहीं मारूंगा भाई दूज यम दूत्या के दिन जो भी भाई अपनी बहन के घर जाएगा उससे इस नहें पुर्वक तिलक करवाएगा प्यार बाटेगा उसे मैं कभी भी अकाल मृत्यू नहीं दूँगा और कभी भी उसे नर्ग की प्रापति नहीं होगी वहां बैकुन लोग स्वर्ग की प्रापति करेगा माने ताओं के अनुसार यमना को अपने ससुराल में खुशाल देख यम्राज ने वर्दान दिया कि कार्तिक मास के सुकलपक्ष की दुतिया तिथी को जो भाई अपनी बहन के घर जाकर और उसे उपार देगा उसे काल का भय नहीं सताएगा इसके अलावा इस दिन मेरी बहनों चित्रोगुप्त की पूजा भी की जाएगी उसके दुखों का नाश होने के साहसाद उसके पापों से भी मुक्त कर दिया जाएगा यमराज बहन को आश्रिवात देखकर यमलोक चले गए माना जाता है कि तबी से भाई दूज की परंपरा शुरुवात हो गई और यम दुटिया के दिन यम के नाम का दीपक भी जलाया जाता है जो हर वहन अपने घर की चौखट पर देहलीज पर दक्षिन दिसा की और चौवमुखी दीपक जलाती है उसके घर में कभी अकालम रत्यू नहीं होती उसके भाई की हमेशा लंबी आयू बनी रहती है तो दर्शकों आप लोग और भी उपाय जानना चाहते हैं तो हमारी दौरा हमारी चैनल के दौरा सुन सकते हैं बहुत ही सरल और सुन्दर से उपाय रहते हैं आपके जीवन में बाधाओं को दूर करने वाले हर एक उपाय हम अपने चैनल पर कोशिश करके डालते हैं ताकि आप लोग को अपने जीवन की समस्या का समाधान मिल सके हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अधिक से अधिक लोगों तक इन वीडियोस को पहुचाईएगा ताकि उन्हें भी इन उपायों को करके अपने जीवन में आ रही कठनाईयों को समाधान प्राप्त हो मिलते हैं अगले वीडियो में स्रीशिवाय नमस्तु भिम जैमात